मनीपूर में मेती और कोकी समुदाय के बीच जारी हिंसा को गुरुवार को तीन महीने पूरे हो गए अब तक राज में 160 से ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं कई लोगों के शव इनफाल के अस्पतालों की मौल्चुरी में रखे हैं इन में से आज कोकी जो समुदाय के 35 लोगों के शवो को सामुएक रूप से दफनाया जाएगा कुकी जो समुदाय का संगठन इंडिजिनन्स ट्राइबल लीडर्स फोरम चुराचांदपूर जीले के लमका शहर के तुईबोंग शांती में शवो को दफनाने का कारिक्रम करेगा इस बिच विश्णूपूर चुराचांदपूर जीले की बॉर्डर पर अतिरिक्त केंदरी सुरक्षा बलो को भेजा गया है बुधुहार रात एक अफ़ा फैली कि कुछ जो कुकी लोगों के शवो दफनाने के लिए बहाल ले जाए जा सकते हैं इसके बाद इनफॉल के रिजिनल आईरविज्ञान सस्थान और जवालल नहरू आईरविज्ञान सस्थान दो अस्पतालों के पास भीड जमा हो गई हालाकि पुलिस भीड को शांत करने में काम्याब रही रात दस बजे तक कोई घटना नहीं हुई इनफॉल के इन दिनों अस्पतालों की मौल्चुरी में ही इनफॉल घाटी के जाती संगर्श में मारे गए लोगों के कई शव रखे हुए हैं किसी भी हिंसा को रोकने के लिए यहां असम राइफल्स रैपिट एक्शन फोर्स केंजरी रिजव पुलिस बल और सेना की अतिरिक्त टुकडियां तेनात की गई है इमफाल में अपुंबा तैनबांग लूप पात्सोई विधानसभा शेत्र की महिलाओं ने 26 दिन बाद दो किशोरों का पता नहीं लगा पाने के विरोध में प्रदशन किया तीन माई को हिंसा फैलने के बाद से राजे में दो पत्रकारों और दो किशोरों समेच 27 लोग लापता हैं मोहरे से सुरक्षा बल हटाने को लेकर गुरुवार को 12 घंटे का कंग पॉक पी बंद रहेगा इसी के साथ बने रहे हैं राजनामा टीवी के साथ रहने बाद